नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Guru यूट्यूब चैनल पर। आज हम Met XL three D fifty M G tablet के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Met XL three D fifty M G tablet का मुख्यतः उपयोग Hypertension यानी कि High Blood Pressure की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस टैबलेट के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह टैबलेट कैसे काम करती है, कहाँ इस्तेमाल होती है, इस टैबलेट के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस टैबलेट से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अजंता फार्मा कंपनी की 10 टैबलेट की यह स्ट्रिप आपको 169 यानी कि एक सौ उनसत्तर रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी। बात करते हैं इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट के बारे में। Met XL three D fifty tablet में Telmisartan I P forty M G, Metoprolol succinate I P fifty M G और Chlorthalidone I P twelve point five M G यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद Telmisartan यह एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है जो रक्तवाहिकाओं को आराम पहुंचाने के लिए एंजियोटेंसिन नामक हार्मोन को रोकने का काम करता है। और Metoprolol Succinate यह एक बीटा ब्लॉकर है जो हृदय गति को धीमा करने के लिए विशेष रूप से हृदय पर काम करता है। और Chlorthalidone यह एक मूत्रवर्धक है जो पेशाब के रास्ते शरीर से अतिरिक्त पानी और कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स को बाहर निकालता है। बात करते हैं इस टैबलेट के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग हाई बीपी, हार्ट फेल होना, एडिमा, प्रेगनेंसी में सूजन, एंजाइना, हृदय वाल्व रोग, दिल का दौरा, स्ट्रोक, किडनी फेल होना, इन सभी समस्या में डॉक्टर इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। बात करते हैं इस टैबलेट के डोज के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस टैबलेट का डोज अपने डॉक्टर या फिर फार्मेसी से पूछ ले। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस टैबलेट का डोज अलग हो सकता है, इसलिए इस टैबलेट का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। बात करते हैं इस टैबलेट से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट्स महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस टैबलेट से आपको मतली, उल्टी, दस्त, कब्ज, सिर दर्द, हेपेटाइटिस, दुर्बलता और चिंता यह साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं यह टैबलेट लेने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट महसूस होते हैं तो इस टैबलेट का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म करें। यदि इस टैबलेट का इस्तेमाल गर्भवती महिला या फिर स्तनपान करने वाली महिला को करना हो तो गायनाकोलॉजिस्ट की सलाह जरूर ले, उसके बाद इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। यदि आपको लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो इस टैबलेट का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही करें। यह टैबलेट लेने से पहले या फिर बाद में अल्कोहल का प्रयोग ना करें और साथ ही यह टैबलेट लेने के बाद ड्राइविंग ना करें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और Medical Guru चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।